आज की वीडियो इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियंस के लिए और इंजीनियर्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों, आज की वीडियो control valve से रिलेटेड है। control valve से इंटरव्यूज़ में भी बहुत क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। control valve को ऑपरेट कराने के लिए इसमें एयर फ्लो कैसे होता है आपको ये पता होना चाहिए। तो सबसे पहले यही समझते हैं। Main air supply air filter regulator का यूज करके i to p converter को दी जाती है। इसके लिए 1.5 kg per square centimetres air AFR में सेट कर दी जाती है। AFR का मतलब है एयर फिल्टर रेगुलेटर। एक और AFR का यूज पोजिशनर को सप्लाई देने के लिए किया जाता है। दोस्तों, इसमें कितनी एयर रखी जाती है ये आप बताइए। i to p converter का आउटपुट पोजिशनर को दिया जाता है। इसे यूजुअली जहां इंस्ट्रूमेंट लिखा हो वहां कनेक्ट किया जाता है। i to p converter को 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल दिया जाता है। ये सिग्नल PID controller या PLC पैनल से दिया जाता है। इस सिग्नल के अकॉर्डिंग ये 0.2 to 1 kg per square centimetres air positioner को देता है। 4 मिली एम्पियर्स पर 0.2, 8 मिली एम्पियर्स पर 0.4, 12 मिली एम्पियर्स पर 0.6, 16 मिली एम्पियर्स पर 0.8 और 20 मिली एम्पियर्स पर 1 kg पर स्क्वायर सेंटीमीटर्स ये i to p converter का आउटपुट रहता है। valve positioner में जो थर्ड गेज रहता है वहाँ से एयर का आउटपुट control valve को दिया जाता है, जिससे control valve ऑपरेट होता है। control valve अगर एयर टू ओपन है तो ये एयर आने पर ओपन होता है, और यदि control valve air to close है तो ये एयर आने पर क्लोज होता है। Air to open control valve की ओपनिंग सिग्नल के अकॉर्डिंग कुछ इस प्रकार रहती है और air to close control valve की ओपनिंग सिग्नल के अकॉर्डिंग इस प्रकार रहती है। यहाँ आपको एक बात ध्यान रखनी है कि एयर फिल्टर रेगुलेटर से air supply i to p converter को और valve positioner को दी जाए। अगर ये सप्लाई नहीं दी गई है तो control valve ऑपरेट नहीं होगा। ये तो i to p converter से control valve को ऑपरेट करना हुआ, लेकिन यदि इलेक्ट्रोन्यूमेटिक पोजिशनर या स्मार्ट पोजिशनर का यूज किया जाए तो कनेक्शंस कैसे किए जाएंगे, आइए इसको देख लेते हैं। इलेक्ट्रोन्यूमेटिक पोजिशनर और स्मार्ट पोजिशनर्स में i to p converter और valve positioner कंबाइंड रहते हैं। इनमें यूजुअली एयर के लिए दो कनेक्शंस रहते हैं, एक सप्लाई एयर के लिए और दूसरा control valve के लिए।
पहले सप्लाई एयर वाले पोर्ट को एएफआर के थ्रू कनेक्ट किया जाता है और दूसरी एयर control valve को चली जाती है। इन पोजिशनर्स में 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल दिया जाता है और control valve 4 to 20 milli amperes के अकॉर्डिंग ऑपरेट होता है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए। instrumentation की इंग्लिश वीडियोज़ के लिए आज ही हमारे English channel engineering study English को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching the video.